हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों ये एक अर्जेंट update है क्योंकि bitcoin 72 73,000 डॉलर्स जाने के बाद करेक्शन लेता दिख रहा है और सुबह जो है 66,500 700 डॉलर्स को ये छू के इस टाइम पे लगभग 68,000 डॉलर्स के आसपास चल रहा है। लेकिन ये मार्केट के अंदर हुआ क्या? क्या यहाँ पे कोई न्यूज़ है या यहाँ पे सिर्फ माल बटोरने का ये बड़े इंस्टीट्यूशंस का, वेल्स का प्लान है? थोड़ा समझाने की कोशिश करूँगा। और साथ के साथ में जो ऑल्ट COINS, जो दूसरे कॉइन होते हैं, वो इस टाइम पे डिप में मिल रहे हैं। क्या हमें एंट्री बनानी चाहिए या भैया दूरी बना लेनी चाहिए, थोड़ा प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, उस बारे में समझने की इस वीडियो के अंदर कोशिश करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, सिचुएशन कैसी भी हो, सुबह सुबह मुझे लगा कि मेरे भाई बहन परेशान ना हो तो वीडियो डाल दें, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा और शेयर ज़रूर करिएगा। दोस्तों bitcoin की मैं टेक्निकली बात करूंगा, सपोर्ट कहाँ है, क्या हमें घबराना चाहिए कि नहीं घबराना चाहिए। लेकिन उससे पहले एक्चुअल में मार्केट के अंदर या आप जाओगे न्यूज़ ढूंढने की कोशिश करोगे तो कोई बड़ी ऐसी न्यूज़ नहीं है जिसकी वजह से हमें एक इतना बड़ा क्रैश देखने को मिले। लेकिन अगर आप पिछले 48 घंटे या पिछले 3-4 दिनों से देखोगे, bitcoin ने जब से 72 73,000 डॉलर्स लगाया है, उसके बाद देखो जो ऑल टाइम हाई होता है ना 69,000 डॉलर्स 2021 का, वो इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, जैसा अभी आपको चार्ट में दिख रहा है। और बार बार अब इसको हिट कर रहा था 2-3 बार से, और अभी यहाँ पे उससे नीचे चलता दिख रहा है। यहाँ पर देखो ये चीज़ का प्रेशर हमेशा बना रहता है, ऊपर जाने पे भी और नीचे जाने पे भी। लेकिन हमें यहाँ घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मार्केट के अंदर कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है जिसकी वजह से हमें यहाँ परेशान होना पड़े। लेकिन जो मार्केट के अंदर जो छोटी मोटी न्यूज़ चल रही है उसको आपको थोड़ा समझा देता हूँ। न्यूज़ अभी निकल के आ रही है कि जो सेनेटर्स हैं, जैसे यूएसए के अंदर सेनेटर्स होते हैं, उन्होंने सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के गेंसलर जी को बोला है कि भैया अब कोई आगे और crypto ETF अप्रूव मत करना। अब इसको शायद मार्केट एंटिसिपेट कर रही है कि और कोई ETF के अप्रूवल आने थे या इथेरियम के अप्रूवल आने थे या किसी और cryptocurrency के ETF के अप्रूवल आते, तो एंटिसिपेट किया जा रहा है अब आगे ETF के अप्रूवल नहीं आएंगे यहाँ पर। और इसी और उनका जो रीज़न था वो ये है कि फ्रॉड और मैनिपुलेशन बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट चांसेस हो जाते हैं इसके अंदर होने के, एक्सपोज होते हैं इन्वेस्टर जो है फ्रॉड और मैनिपुलेशन के, क्योंकि मार्केट के अंदर जैसे इतनी हाई बन रही है, अल्टीमेटली गवर्नमेंट की जो आंखें हैं ना वो खुल जाती हैं, पता नहीं ये क्या हो रहा है। लेकिन यहाँ पर क्या हमें इसके अलावा कोई न्यूज़ है?
अगर ओवरऑल देखोगे सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन की वेबसाइट डाउन है, तो लोग सब एंटिसिपेट कर रहे हैं पता नहीं क्या हो रहा है। लेकिन घूम फिर के आपको एक चीज़ बता दूं, यहाँ कुछ नहीं हो रहा है। जस्ट रिलैक्स, क्योंकि मार्केट ऐसे एक्स्ट्राऑर्डिनरी पंप की है तो यहाँ पे थोड़े से करेक्शन आना, जिसको हम हेल्दी करेक्शन कहते हैं, हम इसको ऐसा नहीं कहेंगे क्रैश है, क्योंकि 73,000 डॉलर से 66,000 एक क्रैश ले रहा है। ये चार पाँच हज़ार डॉलर का ऊपर नीचे देखने की आदत डाल लो, क्योंकि यहाँ पे बड़े वेल्स जो होती हैं उनकी एंट्री होती है, या जो ऑल्ट COINS हैं जिनके अंदर लोग एंट्री बनाना चाहते हैं वो टॉप पे खरीदना नहीं चाहेंगे। वो कहेंगे कि भैया ये जो बुल रन के अंदर ऐसे ऐसे दौर आते हैं, पंप करती है, थोड़ा करेक्ट करती है, फिर आगे बढ़ती है, मार्केट ऐसे ऐसे जाती है, ना कि ऐसे जाती है। तो ये जो झटके हैं ना, इनसे घबराना नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सत्तर हज़ार बहत्तर हज़ार पे ब्लैक रॉक, ब्लैक रॉक के इंस्टीट्यूशंस जो उसके अंदर हैं, रिटेलर्स हैं, और इतने लोग यहाँ पे बाइंग कर रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि यहाँ पर ये पचास हज़ार चालीस हज़ार डॉलर पे लाने के लिए नहीं कर रहे होंगे। लेकिन यहाँ पे जो लॉजिकल रीजंस हैं उसको समझने की कोशिश कीजिएगा कि यहाँ पे एक्चुअल में अगर हम इन सारी न्यूज़ को छोड़ दें तो क्या हो सकते हैं रीज़न। दो बड़े रीज़न हैं जो एक्चुअल में मार्केट के अंदर होने चाहिए अगर हम चाहते हैं और हम सोचते हैं कि ये हेल्दी करेक्शन की तरह हम लें। एक तो है fear and greed index. Fear and greed index 86 90 के ऊपर चला गया था, इस टाइम पे थोड़ा ईज आउट होता दिख रहा है, 83 के आसपास है, तो ये भी जो है कहीं ना कहीं कूल होना चाहिए। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है आर एस आई, जो हमें बताता है कि हमारी पोजीशन या bitcoin ओवरबोट या ओवरसोल्ड पोजीशन के अंदर है। तो यहाँ पर वो तो भैया ऐसा लग रहा था कि फटके ही बाहर निकल जाएगा, टॉप हम टॉप लग रहा था। तो यहाँ पे अगर आप चार्ट को देखते हो लगभग 80 के ऊपर चला गया था, और जब भी 80 के ऊपर आता है कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि ओवरबॉट से भी ओवर बहुत ज़्यादा लेवल पे है और यहाँ रिस्क होता है। तो इस आरएसआई को भी ईज आउट यहाँ टेक्निकली होना चाहिए था। तो ये थोड़े इंडिकेटर्स हैं जो कहीं ना कहीं बताते हैं कि हाँ ये करेक्शन आती है हेल्दी, तो वो कहीं ना कहीं अच्छी बात है। और bitcoin की डोमिनेंस को देखता हूँ तो ऐसा लगता है ऑल्ट COINS उस लेवल पे नहीं टूट रहे हैं, क्योंकि bitcoin की डोमिनेंस यहाँ गिरती दिख रही है और ऑल्ट COINS उतने नहीं गिरते दिख रहे हैं, जो कि एक अच्छी बात है। और हम चाहते ही हैं कि bitcoin सत्तर हज़ार डॉलर के आसपास स्टेबल हो, ताकि ये जो ऑल्ट COINS हैं अब उनको मौका मिले, जो हम कई बार आपकी वीडियो अपनी वीडियोस के अंदर आपके साथ शेयर कर चुके हैं। लेकिन अगर टेक्निकली bitcoin की बात करता हूं यहां पर तो क्या लगता है 69,000 डॉलर्स अगर आप चार्ट को ऑब्जर्व करोगे तो यहाँ पे ध्यान रखें, चार आर का चार्ट देखोगे, जब ये एक जब रेजिस्टेंस था कितनी बार इसके ऊपर आया, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार मौका आया कि उसको हिट करे, लेकिन वहां से करेक्ट हुआ। अब उसके ऊपर जब ये 73,000 डॉलर्स गया, कितनी बार ये नीचे आने की कोशिश की, एक दो, तीसरी बार में जाके ये नीचे आया, करेक्ट किया। और यहाँ पे आप देखो कल रात भी ये 69,000 डॉलर्स आ गया था और फिर 72,000 डॉलर चला गया।
तो कितनी उधेड़ बुन हो रही है और कितना डिप में लाके बाइंग की जा रही है। तो मार्केट के अंदर जो भी सेलिंग प्रेशर है तो उसको यहाँ ईज आउट करके माल बटोरा जा रहा है। तो sixty nine seventy thousand dollars पे आप देख लीजिएगा, हो सकता है कि यहाँ से ये दोबारा से sixty six, sixty five thousand dollars होता दिखे, लेकिन बहुत ही जल्दी आपको आने वाले टाइम के अंदर ये रिकवर करता दिखेगा और ये सत्तर हज़ार डॉलर से आपको ऊपर आता दिखेगा। ध्यान रखिएगा एक और चीज़, वीकेंड आने वाला है और जो बाबू लोग होते हैं bitcoin ईटीएफ वाले, वो सैटरडे संडे काम नहीं करते हैं, तो ये मैनिपुलेटर्स हो सकते हैं। मार्केट के अंदर एक प्रेशर का माहौल बना के रखें, अगर रहता है तो उससे घबराना नहीं है, क्योंकि मंडे को दोबारा से सारी चीज़ें ईज आउट होते दिखेंगी। लेकिन हमें लगता है आज के दिन फ्राइडे माल बटोरा जा सकता है और डिप में लाके यहाँ पे आपको आज ही सत्तर हज़ार डॉलर से ऊपर हो जाए, जो हम पिछले दो तीन बार से देख रहे हैं। तो परेशान नहीं होना है, अपॉर्चुनिटीज़ को ढूंढना है। bitcoin के अंदर एंट्री के लिए देख रहे हो तो हम fifty seven thousand five hundred dollar जो हमारा एक लेवल है उससे पहले एंट्री के लिए नहीं देखेंगे। लेकिन यहाँ पे हमें लगता है सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर्स पे अगर वीकली कैंडल क्लोज करती है तो एक बहुत बड़ा बुलिश सिग्नल ये होने वाला है, क्योंकि ऑल टाइम हाई से ऊपर कभी भी इसने अभी तक क्लोज नहीं किया। अगर वीकली कैंडल को देखते हो या मंथली कैंडल इसके ऊपर क्लोज करते हो तो समझ लीजिएगा वो एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का ये काम करेगा। लेकिन फिलहाल सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर्स पे नज़र बना के रखिए। अगर ये इसके ऊपर रहता है, आ जाता है और उसके ऊपर वीकली कैंडल ये इस वीक की कैंडल क्लोज करती है, तो एक बहुत अच्छा पॉजिटिव सिग्नल इसको कंसिडर कीजिएगा। और ये जो करेक्शन हो रही है इसको हेल्दी करेक्शन की तरह लीजिएगा। तो दोस्तों घबराने की ज़रूरत नहीं है, हम आपके साथ हैं, जो भी अपडेट आ रही है वो आपको करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये जो लाल रंग है डराता है, क्योंकि पिछले दो ढाई साल के अंदर हमने इतना लाल रंग देखा है। हमें ललियाली नहीं चाहिए, हमें हरियाली चाहिए भैया। तो हर कोई, लेकिन जैसे ये हरियाली का वो है ना, सुरूर नहीं चढ़ना चाहिए किसी चीज़ का। तो ये आपको रियलाइज़ होना चाहिए कि भैया ऐसे झटके आएंगे और झटके आएंगे तो आपको थोड़ा पेशेंस बनाना पड़ सकता है। और कई बार ऐसे झटके आते हैं बुल रन के अंदर भी कुछ कुछ हफ्ते महीनों तक का हमें वेट करना पड़ता है अगली रैली के लिए। तो ये सारी चीज़ों के लिए प्रिपेयर रहना चाहिए और जब भी मौका मिले, अच्छे कॉइन डिप में मिले तो माल बटोरते रहना चाहिए। Doge कॉइन की सबसे पहले बात करता हूँ, यहाँ पे सारे कॉइन से ले लेता हूँ, लेकिन फटाफट से लेने की कोशिश करूंगा, चार्ट नहीं शेयर करूंगा, आप एक आइडिया लगा लोगे, चार्ट आप खुद देख लीजिएगा। Doge की बात करते हैं, zero point one five dollar के आसपास मिले तो एंट्री बना लीजिएगा, हमें लगता है यहाँ से बाउंस बैक करेगा, लेकिन एक एंट्री 0.15 पे मिलती है और एक एग्जिट जो देख रहे हो 0.21 शॉर्ट टर्म के अंदर। इथेरियम थर्टी सेवन हंड्रेड डॉलर के आसपास चल रहा है, thirty three thou-, thirty three hundred five fifty dollar जो है इसके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और वहाँ पे आता है तो एंट्री बनाने की कोशिश कीजिएगा। और चार हज़ार डॉलर देखो वहाँ पे एक रेजिस्टेंस थी फिबोनाची की, जैसा हमने बताया वहाँ उसको रेजिस्टेंस मिली, अगर उसके ऊपर जाता तो ये ऑल टाइम हाई को भी ब्रेक करता दिखेगा। लेकिन अगर यहाँ पे एक और बात बता दूं, bitcoin अगर स्टेबल होता है इस लेवल के आसपास सिक्सटी नाइन सेवेंटी थाउजेंड से पैंसठ से सत्तर हज़ार डॉलर में भी रहता है तो हम तो ज़्यादा ही खुश होंगे, क्योंकि मेरे भाई बहन जो है ऑल्ट COINS के अंदर है उनको मौका मिलेगा आगे ग्रो करने का। जो पीछे के रिकॉर्ड को देखते हुए bitcoin स्टेबल होता है, फिर नया पैसा इथेरियम और दूसरे COINS के अंदर आता है। तो xrp के अंदर बात करें 0.5 डॉलर और 0.5857 डॉलर पे मिल जाए तो एंट्री बनाइएगा। Dot के अंदर साढ़े नौ डॉलर के आसपास मिल जाए तो एंट्री बनाइएगा, लेकिन Dot के अंदर माहौल कुछ अलग लगता दिख रहा है, आप चार्ट को ऑब्जर्व करोगे तो। Dot के अंदर बात करते हैं, xrp की बात करते हैं तो 0.74 जो हमारा टारगेट था उसने हिट किया, वहाँ से रिजेक्ट हुआ। अगर पहला टारगेट वो है, फिर एक डॉलर के लिए हम देखते हैं। Dot के अंदर बात करते हैं, हमें लगता है चौदह डॉलर से लेके बीस डॉलर का आने वाले शॉर्ट टू मिड टर्म में ये पोटेंशियल रखता है। Matic की बात करते हैं, एक डॉलर पे आ जाए तो एंट्री बनाइएगा। एक डॉलर से पहले हमें, हमें लगता नहीं है कि एक डॉलर के आसपास आएगा, तो यहाँ पे अगर वन पॉइंट वन डॉलर के आसपास भी आ जाए तो एंट्री बनाइएगा। वन पॉइंट थ्री डॉलर जैसा हम उम्मीद कर रहे थे वहाँ रेजिस्टेंस मिला, वहाँ टारगेट इसने हिट किया और वहाँ से रिजेक्ट होता दिखा। ये कमाल होता है टेक्निकल्स का। और अगर उसके ऊपर जाता है तो ये वन पॉइंट नाइन से लेके दो डॉलर भी आपको आने वाले दिनों के अंदर देखने को मिल सकता है। ADA की बात करें 0.65 डॉलर के आसपास मिल जाए तो एंट्री बनाइएगा। अगर यहाँ मार्केट करेक्ट करती है तो ये जो लेवल्स हैं इन पे बिड लगा के रखो, हो सकता है आपको मौका ही ना मिले दोबारे से एंट्री लेने का और एकदम से नीचे आए और बाउंस बैक कर जाए। और हो सकता है जैसे sixty six thousand five hundred seven hundred dollar आया, वहाँ एकदम से डिप में गया और फिर वहाँ से बाउंस बैक कर गया, आपको मौका भी नहीं मिला और sixty eight thousand five hundred dollar के आसपास चल रहा है, तो दो हज़ार डॉलर का आपको पता भी नहीं चला। इसलिए कहते हैं बिड लगा के रखोगे तो मौका यहाँ मिल सकता है। सेम ही चीज़ आपके साथ में LTC के लिए बहुत लोग पूछ रहे हैं, सेवेंटी फाइव डॉलर पे इसको सपोर्ट है, अगर वहाँ है तो एंट्री बनाइएगा। साठ डॉलर पे भी हमने आपको बोला सौ डॉलर तक चला गया तो पचास से सौ परसेंट के प्रॉफिट में तो आप ऑलरेडी होंगे। लेकिन अगर आप LTC Litecoin की बात करते हैं तो उसके लेवल पे यहाँ पे आप देखिएगा। Bnb के लिए लोग पूछ रहे हैं, Bnb के अंदर ओवरबोट पोजीशन के अंदर है, यहाँ हम एंट्री के लिए नहीं बताएंगे, लेकिन हमें लगता है ये भी अपना ऑल टाइम हाई जल्दी ही छूता दिख सकता है इथेरियम की तरह। बाकी दोस्तों और कोई कॉइन जो भी update आएगी हम कोशिश करेंगे, लेकिन ये एक अर्जेंट update थी, मुझे लगा मेरे भाई बहन परेशान ना हो तो आपके लिए ये बनाना ज़रूरी था। उम्मीद करता हूँ मार्केट जल्दी से रिकवर कर जाए और यहाँ पे करेक्शन अगर ऐसी आती है तो वो एक हेल्दी करेक्शन की तरह लेना चाहिए। अभी तक तो हमें ऐसा लग रहा है, लेकिन अगर कुछ और न्यूज़ आएगी, कुछ update आएगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम कॉन्टीन्यूसली आपके साथ लगातार बने रहेंगे और अप टू डेट रखते रहेंगे। लेकिन उसके लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करोगे, हमारे नोटिफिकेशन बेल को दबाओगे, तभी तो आपको पता चलेगा, तभी तो आप फ़ायदा उठा पाओगे। और समझ लीजिए फ़िलहाल तो पहली नज़र में तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे एक हेल्दी करेक्शन है और यहाँ पे हमें अपॉर्चुनिटी मार्केट दे रही है और उसका आपको फ़ायदा उठाना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारी फैमिली का हिस्सा बनना बिल्कुल मत भूलिए। ट्विटर Telegram को भी फॉलो कर लीजिए, बहुत सारी इंस्टेंट update है जो हम वहाँ करते हैं, कई बार यहाँ मिस हो जाती है, उसका भी आप फायदा उठा पाएंगे। नीचे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसी से फॉलो कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं तो उससे आप बच पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।